अनामयम के सभी दर्शकों को सादर प्रणाम। आज हम बात करेंगे पेट की Bloating के बारे में। Bloating का अर्थ है पेट की सूजन, पेट का फूल जाना। कभी-कभार ऐसा हो जाता है कि पेट कुछ खाते ही या बिना खाए भी फूला फूला रहता है और इस तरह का प्रतीत होता है कि हमारी आंतों में स्वेलिंग आ गई है, आंतें सूज गई हैं, जिसकी वजह से पेट के अंदर दर्द भी होता रहता है, पेट के अंदर स्वेलिंग भी आ जाती है, पेट फूला फूला भी रहता है। यह Bloating किसी भी वजह से हो सकती है, कई बार ज़्यादा खाने की वजह से भी हो जाती है, या कई बार तो ऐसा होता है कि एक कप कॉफ़ी भी पीने से Bloating हो जाती है, पेट फूल जाता है। जब शरीर, खासकर कि पेट, ठीक से कार्य नहीं कर पाता है, पेट के अंदर के जो गुड बैक्टीरियाज हैं वो ख़त्म हो जाते हैं या फिर अपना कार्य प्रॉपर रूप से नहीं कर पाते हैं, तो ये Bloating की समस्या आने लग जाती है। इसके बाद लोग डॉक्टर्स के पास भागते हैं और मैंने ऐसे लोग देखे हैं जो तमाम ज़िंदगी दवाइयों के सहारे इस Bloating को ठीक करने की कोशिश करते रहते हैं और परिणाम ये Bloating ठीक होती ही नहीं है, पेट फूला ही रहता है, पेट के अंदर दर्द ही रहता है, आंतों में स्वेलिंग ही रहती है। तो आज हम जानते हैं कि किस प्रकार हम Bloating को ठीक कर सकते हैं। पेट को, विशेषकर बड़ी आंत को ठीक रखने के लिए हमें वस्ती क्रिया का अभ्यास करना चाहिए। वस्ती क्रिया आजकल पॉसिबल नहीं है, इसलिए हमें अनिमा का अभ्यास करना चाहिए और 21 दिन तक लगातार अनिमा का अभ्यास करें। अनिमा की मैंने एक कंप्लीट वीडियो बनाई है जिसे आप आई बटन पर भी देख सकते हैं। तो 21 दिन तक लगातार अनिमा का अभ्यास करें। इसके साथ कुछ आसन और प्राणायाम आज मैं आपको बताता हूं जिनका अभ्यास करने से कितनी भी पुरानी Bloating हो महीने भर के अंदर ठीक हो सकती है। सबसे पहले मार्जरी आसन, सांस को भरेंगे, सांस को खाली करेंगे। 8 से 10 बार इसका अभ्यास करें। इसके पश्चात पवन मुक्त आसन, पहले एक पैर से धीरे धीरे इस तरह प्रेशर डालते हुए सांस छोड़ते हुए।
यदि सर्वाइकल की प्रॉब्लम है या अन्य पीठ की प्रॉब्लम है तो मुंह को ऊपर की तरफ ना लेके आए,
बस यहीं पर दबा के रखें। दूसरे पैर से।
पेट की सभी Problems में सर्वोत्तम आसन।
अब दोनों पैरों से। इसके पश्चात सर्वांगासन, धीरे धीरे पैरों को ऊपर की तरफ उठाएं।
इस तरह कंधों पर खड़े हों और इसी में हलासन, धीरे धीरे घुटनों को मोड़े, सर की तरफ लेके जाएं और पैरों को पीछे टच कर दें। यदि पैर पीछे टच नहीं हो पाते हैं तो घुटनों को इस तरह से साइड में लेके आएं। यहां रुकने की कोशिश करें। यदि किसी तरह की स्लिप डिस्क की प्रॉब्लम है तो इसे ना करें।
इसके पश्चात सेतुबंध आसन,
जितना संभव हो ऊपर की तरफ उठें, पैरों को नीचे ही रखें।
मरीच आसन, इस तरह से हाथ को पीछे की तरफ घुमाएं, हाथ को पकड़ें टाइटली और धीरे धीरे आगे जाने की कोशिश करें जितना संभव हो। यदि यहाँ तक आप संभव हो पाते हैं तो यहाँ तक रुकिए, यहाँ तक संभव हो पाता है तो यहाँ तक रुकिए। शरीर को थोड़ा सा टाइट करके रखें। अर्ध मत्स्येंद्रासन, जितना ट्विस्ट कर सके ट्विस्ट करें। दूसरे पैर से भुजंगासन, मलासन, जितना संभव हो पैरों को खोलें। बद्ध कोणासन और तितली आसन। संभव हो तो सर को पैरों की तरफ लेके जाएं और पंजों से सर को टच करें। सुप्त वज्रासन,
वज्रासन में बैठने के पश्चात
धीरे धीरे पीछे की तरफ जाएं।
आसनों के पश्चात स्लो मोशन में बिल्कुल धीरे धीरे सूर्य नमस्कार का दो राउंड से लेकर छह राउंड्स तक अभ्यास करें। इसके पश्चात प्राणायाम करें। प्राणायाम में कपालभाति, पेट पर ध्यान केंद्रित करते हुए अनुलोम विलोम, भ्रामरी और उज्जयी, इनका अभ्यास करें। प्राणायाम की कंप्लीट वीडियो जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से इनकी ट्रेनिंग लेकर प्रैक्टिस कर सकते हैं। खाने पीने का विशेष ध्यान रखें। यदि इस तरह की Bloating और पेट की Problems आपको होती हैं तो खाना पीना अत्यंत महत्वपूर्ण हो जाता है। बहुत ज़्यादा ना खाएं और खाने में सिर्फ और सिर्फ हल्का और सुपाच्य भोजन ही खाएं। सुबह दो केले, दोपहर को दही और खिचड़ी और रात को हल्का दलिया, बस इनका ही सेवन करें। इनके अलावा और कोई भी चीज़ ना खाएं। जो विशेषकर छोड़ने वाली चीज़ें हैं वो आलू, गोभी, शिमला मिर्च, किसी भी तरह की फलियां, दाल विशेषकर उड़द की दाल, चना, मटर, सेब, संतरा, अंगूर, तला हुआ, भुना हुआ, ज़्यादा फैट वाला, जंक फूड, फास्ट फूड, मसालेदार, ये सब खाना आपको छोड़ना पड़ेगा। इसके पश्चात ही आप अपनी Bloating को महीने भर में ठीक कर सकते हैं। आप जितना हल्का खाना खाएंगे उतना अच्छा रहेगा और जितना चबा चबा कर ज़्यादा देर तक खाएंगे सर्वोत्तम होगा। खाना खाने के पश्चात पानी ना पिएं और पानी का बहुत अधिक सेवन भी ना करें। शरीर को जितनी ज़रूरत है पानी सिर्फ उतना ही पिएं, दो से चार लीटर, ना कम ना ज़्यादा। तो आशा है इन सब योगाभ्यास क्रियाओं और आहार विहार से आप अपने शरीर को फिट रखेंगे, Bloating की समस्या को ख़त्म करेंगे। आने वाली वीडियोज़ में आपसे फिर मिलता हूं, तब तक के लिए सादर प्रणाम, आरोग्यवान भवतु।